नमस्कार आईए दोस्तों सुनते हैं डॉक्टर पुष्पा सक्सेना जी की लिखे एक और कहानी अलविदा फोन पर आ रही आवाज को सुनते ही शामली के चहरे पर खेज भराई थी किसी तरह अपने को साइयत रख उसने जवाब दिया था मैडाम आज तो पहुच पाना मुश्किल है कलकत्ता से कुछ गेस्ट आ रहे हैं जी हाँ वे लोग दो तीन दिन रुकेंगे उसके बाद जरूर पहुचूंगी प्रिया की मुझे चिंता रहती है कैसी है वाँ फोन रख शामली ने लाड़ी के आचल से पसीना पूचा था वे समित मादवी उसकी और देख पूच पैठी थी दीदी आज हमारे यहां कलकत्ता से गेस्ट आ रहे हैं अरे और क्या कहती रोज रोज उस लड़की के पास बैट बैट बोर हो गई है कभी तो लगता है कहीं मैं भी उसकी तरह पंग न हो जाओ पर दीदी पहले तो तुम वहाँ जाने को उतावली रहती थी तू ना समझेगी हाँ देख अगर फिर मैडम का फोन आए तो कह देना मैं गेस्ट के साथ कहीं गई हूँ पर क्यूं आज मुझे जरूरी कान से कहीं और जाना है इसलिए जानती हूँ जरूर अविनाश जी के साथ जाना होगा देख मादवी तू बहुत जादा बोलने लगी है एक हपते बाद एक्जाम है पढ़ाई में मन लगा समझी अपनी बाद खत्म कर शामली कमरे से बाहर चली गई थी आज सुबह ही अविनाश का फोन आया था वेलफेयर में बैंडिट क्वीन लगी है दोनोंने साथ जाने का प्रोग्राम बनाया था कुछी देर बाद अविनाश स्कूटर से उसे लेने आया था बल सवारती शामली के मन में दुविधा सी आ गई छूटी बेहन माधवी जादा ही बोलने लगी है पर क्या उसकी बातों में सच्चाई नहीं है मिसिस जॉनसन से शामली के भेट अचानक हुई थी महिला कलब दोरा जरूरत मंदों की सहायता के लिए आयो जित मेले में मिसिस जॉनसन अपनी बेटी प्रिया के साथ पहुची थी मेले में कॉलेज की लड़कियों को वलिंटेर बनाया गया था बीए के बाद बेकार शामली भी खाने के काउंटर पर ड्यूटी पर थी बेल चेर पर आई प्रिया को देख शामली के मन में दया उपजी थी इतनी छोटी उम्र में तो लड़कियां पंक लगा उड़ती हैं और ये बेचारी उसके पास बहुच शामली ने प्यार से पूचा था अब क्या लेंगी मिस चटपटी चार्ट या मीठा रजगुला शामली की और बड़ी-बड़ी आखों से निहारती प्रिया मौन ही रही थी जल्दी बताईए मिस उत्तर में बुदबुदाने की चेश्टा में प्रिया के होटों के किनारे से लार से निकलाई थी उस और इस पस्ट स्वर को समझ पाना शामली को मुश्किल लगा था प्यार से जुक कर उसके मुँसे निकली लार पोच मिसिस जॉन्सन ने शामली के प्रती आभार वेक्ट किया था ठैंक्स एक रसगुला देंगी रसगुल्ले की प्लेट थाम मिसिस जॉंसन ने बड़े जतन से छोटे-छोटे टुकडे कर चम्मत से प्रिया के मुह में देने शुरू किये थे इस प्रियास में अगर कुछ टुकडे मुह में न पहुच प्रिया की हाथ या फ्रॉक पर गिर जाते तो मिसिस जॉंसन तुरंथ पोश देती उस द्रेशन ने श्यामली को द्रवित कर दिया था मैडम ऐसा क्यों? माई बैड लग बेटी क्या इसका कोई इलाज नहीं? उपर वाले के अलावा कोई नहीं हमको पनिश्मेंट दिया है वाग ऐसा क्यों कहती है मैडम सब ठीक हो जाएगा काश ऐसा हो पाता तुम कौन हो बेटी? जी मैं इसी शहर में रहती हूँ मैं भी भगवान का दिया दंड भोग रही हूँ माता पिता की बस दुर घटना में मृत्य हो गई हम दो बहने हैं नौकरी की तलाश में हूँ ओ माई पूर चाइल्ड अगर तुमको मनजूर हो तो हमारी बेटी को कंपनी देने के वास्ते हमारी पास एक जॉब है हम तुमको अच्छा पैसा दे सकते हैं तुम्हारे माफिक लड़की के साथ शायद हमारी बेटी का अच्छा टाइम बेच जाए वैसे इसका और काम देखने के लिए आया है तुमको सिर्फ इस से बात करना मांता ये तो मेरा सवभाग्य होगा मैडम अगर मैं प्रिया के कुछ भी काम आ सकी तो समझूंगी मेरा जीवन सार्थक है दूसरे दिन सुबह शामली मिसिस जॉनसन के बंगले पहुची थी बड़ा सा बंगला चारूर बड़ी बड़ी पीड सामने बड़ा सा लॉन देख रेख के बिना उपेक्षित सा पड़ा था इस पस्ट था किसी समयवा हवेली नुमा बंगला बहुत जीवन तरहा होगा अब तो सामने लगे फवारे में काई जमी हुई थी नाम सुनते ही मिसिस जॉनसन बाहर आ गई थी आओ श्यामली मैं सोच रही थी शायब तुम ना आओ ऐसा क्यों सोचा मेडम एक जीवित लाश के साथ समय काटना बहुत कठीन काम है न अब ये क्या कह रही है मेडम श्यामली सिहर उठी थी ठीक कह रही हूँ बेटी मैं प्रिया की मा हूँ पर उसकी मौत की आहट हर पल सुनती हूँ नजानी कब किस समय वह उसे दबोच लेगी और वह मुझे छोड़ जाएगी मिसिस जॉनसन का स्वर काप उठा था प्रिया के साथ ऐसा क्या हुआ है मेडम ड्यूशेन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी कहते हैं से शरीर की हर मास्पेसी हर अव्य धीमे धीमे अपनी मौत पाता जा रहा है और मेरी परी सी उड़ने वाली बच्ची अवश मौत के सिकंजे में जकरती जा रही है अच्छा हुआ उसके पापा ये तकलीफ देखने के पहले ही चले गए हे भगवान इस नन्नी सी जान को इतनी बड़ी सजा जानती हो शामली जिस दिन प्रिया के पाउं ने काम करना बंद किया था उस दिन में बहुत रोई थी तब प्रिया ने मुझे बच्चों सा सहारा दिया था मम्मी दुनिया में कितने लोगों के पाउं नहीं होते मैं अपने हाथों का इस्तिमाल तो कर सकती हूँ न देखना मैं कितनी अच्छी अच्छी पेंटिंग्स बनाऊंगी कविताएं लिखोंगी मेरा टाइम तो फूर उसे उड़ जाएगा प्रिया की पेंटिंग्स में आकाश उड़ती चड़िया फूलों से अठखेलिया करती रंग बिरंगे तितलिया हुआ करती थी कविताओं में जीने की चाहत होती थी पर अब पिछले एक साल से उसके हाथ अपनी सामर्थिक हो चुके हैं मुँसे ठीक बात नहीं निकल पाती मेरी बच्ची जो जेल रही है मैं सह नहीं पाती रुमाल आखों से लगा मिसिस जॉनसन सिसक उठी थी उस समय धेर सारी ममता उस लड़की के लिए शामली के मन में उमड़ाई थी मिसिस जॉनसन की पीट पर हाथ धर उसने सांतो ना देते मन में निश्चे किया था जब तक संभव होगा वह पल-पल मौत के पास जा रही लड़की का जीवन सुखत बनाने का प्रयास करेगी शुरू-शुरू में शामली को प्रया की बाद समझ पाना कठिन लगा था बाद में वह उसकी असबस्ट भाषा समझने लगी थी प्रया के हाथ अपनी सामर्थ खो चुके थे पर उंगलियों में अभी जान बाकी थी प्रया के हाथ को उठा मेज पर रख देने के बाद उंगलियों में रंगीन पैंसे लटका सफेद कागज पर आड़ी तेरची रेखाएं खीचने में सहायता करती शामली सैम चित्रकारी सीखने लगी थी धीमे धीमे सब प्रयास प्रया की रेखाओं में कुछ चित्रों भरने लगे थे बड़े से झाड़े नुमा पेड जहां अव्यक्त सा सन्नाटा पसरा होता उनके पीछे डोपते सोरे के चित्र पर काले पैंसे प्रया ने मुश्किल से अवसान लिखा था शामली इस्तब्ध रह गई नहीं प्रया को वैसी मौत नहीं चाहिए उस दिन से शामली ने अच्छे-च्छे कहानिया का विताएं पढ़कर प्रया को सुनानी शुरू की थी प्रया के चहरे पर जैसे रंग बिरंगी आभा बिखा जाती एक दिन तो एक कहानी के शिर्षक पर उसने शामली से असपस्ट शब्दों में बात भी की थी कहानी का टाइटल अच्छा है शामली का अधिकांश समय प्रया के पास गुजरता उसके प्रयासों ने मिसिस जॉन्सन को नया जीवन सा दे दिया था बेटी के मुह का बदला रंग उन्हीं आशानवित कर जाता अलाकि बड़े से बड़े डॉक्टर पहले ही बता चुके थे इस बिमारी के बाद फिर ठीक होने की उमीद बेकार है जोठी आशा का कोई नतीजा नहीं निकलेगा अपने घर में शामली की सुक सुविधा के लिए मिसिस जॉन्सन विशेस रूप से सजग रहती अच्छे से अच्छा भोजन वो पहारों के अलावां हर महीने साड़े तीन हजार रूपेओं का पैकेट थमा कर भी जैसे उन्हें संतोश न होता बातों बातों में शामली जान चुकी थी शहर के नामी वकील की एकलोती बेटी मरजीना के पास शादी के लिए धेरो ओफर्स थे पर रॉबर्ट जॉन्सन ने उसे मुग्द किया था प्यार दुलार में पली मरजीना का बच्पन जितना ही सुखत था विवाहिद जीवन उसे कम नहीं था रॉबर्ट उस पर जान चिड़कते थे प्रिया का जन दोनों की जीवन की सबसे बड़ी खुशी थी लेस लगी फ्रॉक पहने प्रिया कितनी प्यारी लगती थी रॉबर्ट उसे अपनी सपनों का साकार रूप कहा करते थे बेटी के अलामा रॉबर्ट का दूसरा शौक कार रेसिंग का था हमेशा रेस में आगे रहने वाले रॉबर्ट एक दिन कार रेस में कारद और घटना ग्रस्त होने के कारण उन सबको अकेला छोड़कर दुनिया छोड़ गये थे रुपयों पैसों का भाव मिसिस जौनसन ने कभी नहीं जाना पर पती का विच्छो उन्हें तोड़ गया किसी तरह अपने को सहेज उन्होंने अपना पूरा ध्यान बेटी की परवरिश में लगा दिया गाज तो तब गिरी जब इस्कूल की दोड में सबसे आगे दोडने वाली बेटी के पाओं में हलका दर्द होना शुरू हुआ घर में मालिश से लेकर डॉक्टरी दवाई का कोई फायदा न होता दे प्रिया को जब स्पेसलिस्ट को दिखाया गया तो परिणाम सोन मरजीना सामा ने न रह सकी थी प्राणों से प्रेह बेटी को कैसे बताए तिल-तिल मरना ही उसकी नियती थी उस समय मरजीना को सोने की दवाईया खिला कर जीवित रखा गया था प्रिया के बाद पर मरजीना दंग रह गई थी बेटी के सामने वा फिर कभी नहीं रोई थी बेटी भी कैसी खुद अपनी बिमारी पर धेरो के तावे पढ़ डाली थी अगर वा मना करती तो वा हस देती मम्मी जो सच है उसे नकारा नहीं जा सकता उसे स्विकार कर साहस के साथ मुकाबला करना चाहिए मैं मौत से नहीं डरती ये देखो मैंने कल कविता लिखी है अंजानी मौत के प्रती कोई भै नहीं साखशातकार की ऐसी ललक लेकिन पंक्तियों के बीच कहीं जीने की चाहत जलक उठती ए मौत मैं तेरी गोद में सोने वाली हूँ तुझे देखा नहीं पहचाना नहीं पर मम्मी की आखों में जाकते पाया है कब सामने आकर आगोश में ले लेगी नहीं जानती बस कुछ दिन और जीने की महलत दे दे मम्मी बहुत अकेली हो जाएंगी उन्हें यू छोड़ कर जाना अच्छा नहीं लगता वो पंक्तियां पढ़ती शामली की आखे भराईं थी यू सब के सामने हिम्मती दिखने वाली प्रिया रातों में खुली आखों के साथ न जाने कितना जाकती थी ये बार शायद मिसिस जॉनसन भी नहीं जानती थी मिसिस जॉनसन की मदद से शामली को एक फैक्टरी में रिसेप्शनिस्ट की जगे मिल गई थी उनके इस अनुकंपा के लिए वा उनके प्रती और भी जाधा अभारी थी सुबह 8 बजे से 1 बजे तक जूटी के बाद वह सीधी प्रिया के पास बहुच जाती उसकी प्रतिक्षा करती प्रिया उसे देख खिल सी उठती इधर पिछले दो महीनों से शामली का परिच्चा अभिनाश से हुआ था अभिनाश उसकी फैक्ट्री में इंजीनियर था अभिनाश का साथ शामली की आखों में ढीर सारे सपनी जगा देता जब शामली कभी कभी बहाना कर प्रिया के पास जाना टाल जाती मिसिस जॉंसन इस बात का बुरा नहीं मानती थी पर अविनाश के सानिद्ध की चाहत के साथ प्रिया के लिए शामली के मन में जगे कम से कम होती जा रही थी अक्सर अपनी अनुपस्थिती के बाद जब प्रिया के पास पहुशती तो उसकी आखों में बढ़ रही उदासी देख कर भीवा अंदेखा कर जाती जल्दी जल्दी कोई कहानी ये कविता सुना वथ ठक जाने का बहाना कर घर लोट जाने को वह उतावली रहती आज सुबै भी वही हुआ दो दिनों से शामली प्रिया के पास नहीं गई थी फोन पर मिसिस जॉनसन ने उसे बुलाय था नजाने आज प्रिया क्यों ठीक नहीं लग रही है तुम आ जाती तो शायद उसे अच्छा लगता पिछले कुछ दिनों से मात्वी भी उसे बार-बार टोकती रही है दीदी तुम प्रिया के पास नहीं गई पहले तुम ऐसा कभी नहीं करती थी मेरी अपनी भी जिन्दगी है उसके पास बैठने से अच्छा किसी के मरने पर मातंपूर्सी को चले जाओ शामली जुंजला उठती छी दीदी आज तुम जहां हो उसके लिए मिसिस जॉनसन का एहसान मानना चाहिए उनका अहसान चुकाने के लिए क्या अपने को बे मौत के हवाले कर दूँ मैंने भी उनके लिए जो किया कम लोग कर सकते हैं तो ही बता मेरे अलावा कोई और इतने दिन वहाँ पहले कभी ठिका था माधवी को चुपकरा शामली अविनाश के साथ कहीं घूमने निकल जाती कभी अकेले में वह अपने को जस्टिफाई करती नहीं वह गलत नहीं कर रही थी आखिर उस निस्पंद शब्द लड़की के पास घंटो बैठना क्या उसके अलावा किसी और के लिए संभ़ होता उसने प्रिया को अपना साथ दे कर मिसिस जॉनसन पर कम एहसान नहीं किया है शामली की अपनी भी जिंदगी है उसे वह एक मरने जा रही लड़की के नाम होम नहीं कर सकती घर में कलकत्ता स्यारह महमानों का बहाना बना शामली अविनाश के साथ दो दिनों के लिए बाहर घुमनी चली गई थी जाते जाते मिसिस जॉनसन को सूचना दे गई थी आवश्यक कारेवश उसे अपने अधिथियों के साथ कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर जाना पड़ रहा है वापिस लोटते ही वा प्रिया के पास पहुचेगी हमेशा की तरह मिसिस जॉनसन ने उसके जूट को सचमान स्विक्रिती दी थी निश्चे ही अंदर से वा शामली के प्रती बेहदाभारी थी दो दिन बाद खेले चेहरे के साथ धर में कदम रखते ही गंभीर रूप से उदास मादवी ने सूचित किया था बधाई दीदी अब तुम हमेशा के लिए स्वतंत्र हो क्या मतलब शामली चौक से गई थी क्या शामली की आखे विस्फारित थी उसके अंतिम समय मिसिस जौनसन तुम्हे खोज रही थी उस दिन भी तो तुम्हे बुलाया था ना दीदी जब अपने इस अम्मानी तथितियों के वज़े से वहाँ जा नहीं सकी मादवी के स्वर का व्यंग जहिल पाना शामली को संभव नहीं था कटे पेट सी पास की कुरसी पर बैट गई थी मुश्किल से हिम्मत सहेज शामली मिसिस जौनसन के घर पहुची थी प्रिया के कमरे में काले वस्तरों में बैठी मिसिस जौनसन को पहचान पाना कठिन लग रहा था दो दिनों में वहां उम्र के दस वर्ष लांग चुकी थी शामली की आहट पर आखें उठा देखती मिसिस जौनसन के चेहरे का अशोब और ज़्यादा गहरा गया था धीमे से उनके कंधे पर हाथ धर शामली मौन खड़ी रह गई थी स्वांतोना का एक भी शब्द निकाल पाना असंभा लगा था मिसिस जौनसन ही बुदबुदाई थी उसके आखरे टाइम तुम नहीं थी बहुत अकिला फिल किया उसने I am sorry मैडम मैं नहीं जानती थी I know बेटी इसमें तुम्हारा कोई फॉल्ट नहीं तुमने उसे बहुत अच्छा टाइम दिया है I am grateful to you प्रिया भी तुमको बहुत प्यार करती थी जाते टाइम तुम्हारे लिए बर्थडे कार्ड बना रही थी कुछ लिखकर भी छोड़ा है अपनी जगे से उठ मिसिस जॉनसन ने प्रिया की टेबल से कार्ड और एक नीला कागज शामली को थमा दिया नीले कागज पर बड़ी मुश्किल से लिखे गए और इस पस्ट शब्द थे मेरे मरने के बाद फूलों के गुलदस्ते मतलाना क्योंकि हस्ते फूलों को रुलाना मुझे अच्छा नहीं लगता उम्डे आ रहे आसूं के साथ शामली ने अपना बर्थ डेकार्ड पढ़ा था फिशु आल दी बेस्ट शामली दी अभी आप सुन रहे थे डॉक्टर पोश्पा सकसेना जी के लिखी कहानी अलविदा अलविदा